हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का स्लीपी क्लासीज में तो आज के प्रिमिक्स में पांच कोशन्स हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री और आर्ट इंड कल्चर कॉंपोनेंट से इसमें आपके कुछ स्टाटिक कोशन्स रहेंगे कुछ इस सीरी से कोशन हम ने यहां पर डाले हैं ताकि आपको आइडिया लगे किस तरीकी से हमने अपनी टेक्स स्टाटिक रिजाइन की हैं फिर आपके कुछ इसमें पी वाई क्यूस भी रहेंगे ठीके जी तो आई देखते हैं किस तरीकी के आपकी प्रेपरेशन है इस साल के प् कुचा स्टेटमेंट्स दी गई हैं आपसे पुझा रहे हैं उसे कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी इंकरेक्ट हैं इंकंटेक्स्ट ऑफ चिस्टी ट्रेशन और उनकी जो रिलेशन्स थे एंपररस के साथ ठीके जी अब इनकरेक्ट से पूछी गई है तो ध्यान से दोनेशन रहती थी वह फ्यूचर यूज के लिए कठा करते थे और फूर्स में कह रहे हैं कि कि इंग सम्टाइम सौट लेइटिमेशन फ्रम दसूफी तो चार स्टेटमेंट्स आपको यहां दी गई है इस पूछी इसके बारे में इनकरेक्ट सेटमेंट्स बतानी है ध्या हमारे पॉलेटिकल लेट्स से वह इन्हें काफी ग्रांट्स देते थे इन फॉर्म ऑफ क्याशन काइंट तो पहली दो सेटमेंट्स आपकी यहां पर करेक्ट होगी बट थर्ड में जो बात हो रही है कि यह जितनी भी डोनेशन अपने फ्यूचर यूज के लिए तो यह से आपकी यहां पर इन करेक्ट है बेसिकली जो भी उनके अर्जन रेक्वार्मेंट्स रहती थी फूर्ड क्लोधिंग तो इन सबी चीज़ों के लिए जितनी भी इन्हें डोनेशन मीते थी उसे यूज करते थे और फोर सेटमेंट में करेक्ट है जो जितने भी राजा थे सिर जितने भी आपके ग्रुप्स माइग्रेट हुए थे इंडिया में दे लेट सेंटी आपके सबसे ज्यादा इंफिलेशल थे यहां काफी इसली अडाप्ट कर चुके थो यहां का महौल इंडिया का ठीके जितने भी सेवरल फीचर्स ने हमारे इंडियन डिवोशन के उन्हे पर सेट हुआ था जिसके चलते उन्हें इस तरीकी के ग्रांट्स और डोनेशन्स वहां मिलते थे किस तरीकी ग्रांट्स मिलती थी कि चैरे टेबल ट्रेस सेट अप कर दी जाता था था उनके लिए टैक्स फ्री लैंड उन्ने दे जाती थी ठीके जी तो इस से लिए आपको यहां पर बताईगी है कि जो राजा थे उस दोरान के simply वो यह नहीं चाते थे कि उनका association रहे इनके साथ कि वो demonstrate करें इस association को हालांकि जितने भी अगर उनके social matter रहते थे उसमें time to time वो इनसे सलाव मशवरा भी करते रहते थे important points हैं आपके प्रेंस point of view से देखा जाए जितने इनफर्मिशन यहां पर आपको दी गई है सारी relevant context में दी गई है तो अपने notes में से जरूर compile कर लिजिए simple सा question था अगले question की वर बढ़ते हैं कुछ festivals के आपको यहां पर नाम दिये गए हैं ठीके जी अब आपको यहां पर इन pairings में बताना है कि कौन कौन से आपके correct हैं पहल अपर में हॉन्बिल फेस्टिवल के बारे में बात हुरी है कि अगरिकल्चरल फेस्टिवल आपका नागलायंट का और अम्बुबाची मेला के बारे में कह रहे हैं कि आपके harvest को celebrate करने के लिए festival मनाया जाता है इसी से related आपको चार कोड यहां पर provide किये गए हैं कि इनमें से खर्ची पूजा है यह आपका कृष्णा से रेटेड नहीं आपके लॉड शिवजी से रेटेड है ठीके जी और जो आपका अम्बुबाची मेला है यह आपका harvest से रेटेड नहीं बिसिकली यहां पर कुछ आपके हम कह सकते हैं rituals हैं जिसके बारे में बात करेंगे जो कि celebrate के करने के जाता है ठीके जी क्यों celebrate कि जाता है काफी auspicious day माना जाता है तिबितियन community के लिए और यह आपका full moon day को ही celebrate कि जाता है ठीके जी किस तरीके celebrate कि जाता है यहां पर आपको image में देख सकते हैं इस तरीके का मेला वहां पर organize कि जाता है फिर बात करें खर्ची पूजा के बारे में तो basically यह आपका state of 13 से ही originate हुआ है और यहां पर Lord Shiva को worship करने के लिए उन्हें honor करने के लिए festival यहां पर celebrate कि जाता है जो कि उन्होंने order कि जाता है लोगों को उस दोरान की worship करें 14 other duties को भी ठीके जी celebrate कि आता है दस दिन तक और आपका यह July के महिने में celebrate कि आता है इस आपका festival रहता है जो कि आपके first December से शुरू हो जाता है ठीकिजी इसमें जितने भी आपकी major naga tribes रहती है डेंट करती है इस festival को और basically जितने बिए टालेंट है cultural वेवेड़नेस त्रू कॉस्ट्यूम वेपन बोज और एरो यह सबी चीज़े महां पर showcase की जाती है इसके लिए आपको relevance के लिए यहां पर इस तरीके का festival रहता है यह फिर बात करें आपके मूबाची मेला के बारे में तो basically आपके fertility rituals के साथ associated है कहां पर celebrate कियाता है कमाख्या temple जो कि आपका गुहार्टी में the state of Assam important है यह सारे festivals किस तरीके से celebrate किया जाते हैं कहां कहां celebrate कियाते हैं और सभी की साथ आपको images तो यहां जोड़ी दिए हैं ताकि आप थोड़ा अच्छे से इन्हें याद रख सकें ठीके जी ऐसे questions UPSC आपसे पूछता भी है festivals related कि अच्छा कोई फेस्टिवल के आपको नाम दे दिये हो यह isolated state ही यहां पर mention कर दिया गया है बताईए इन मेंसे कौन-कौ इसका कब बनाया गया था इसे कमेरेट करने के लिए अक्पर की विक्ट्री से ओबर बेंगॉल उसलिए बनाया गया था थार्ड में कह रहे हैं इसमें आपका marble का भी काम किया गया और साथ के साथ इसमें आपके जीजस क्राइस के भी वर्सेस लिखे गए है तो चार कि बिंगॉल के उपर जोनकी जीत थी उसके लिए नहीं जो गुजरात के उपर इसका स्थापित किया गया था इसे निर्मान किया था इस बुलंद दरौज़े का इंपॉटंट क्यूं है तो देखिए यह जो बुलंद दरौज़ा है इसे हम गेट उफ मेगनिफिसन्स के न और यह आपका highest gateway है in the world and it is example of Mughal architecture, important है इस तरीके से और इसी के ही उपर आपकी Jesus के verses भी लिखे गए हैं जिसमें, क्या lines लिखी गए हैं exactly, that the world is a bridge, pass over it, build, but build no houses upon it, he who hopes for a day, may hope for eternity, but the world endures but an hour, spend it in prayer for the rest is unseen, simple सी बात क्या कहना चाहरे हैं यहांपर, कि जितने भी followers हैं, वो world को अपना permanent home ना माने, ठीके जी, as a journey की तरहें इसे consider करें, तो यह basic से चीज़ें वहाँ पर लिखी गई हैं, साथ के साथ इसमें आपके कुरान से भी कुछ-कुछ verses हैं, जो कि इसमें आपके engrave किये गए हैं इ कह रहे हैं कि जो आपकी treaty of Lahore थी, यह sign की गई थी आप the first Anglo-Sikh war, ठीके जी, अब आपको बताने हैं इन में से कौन-कौन से आपके main features हैं इस treaty के, और उसे से लेटेर आपको यहांपर बताने हैं कि correctly कौन-कौन से बताएगे हैं, पहले में कह रहे हैं, जो जलंदर दौाब आ की गई हैं आपके treaty of Lahore से related, जो की first Anglo-Sikh war के बाद sign की गई थी, थोड़ा सोची इसके बारे में, correct statement आप से पूछी गई है, correct option यहांपर mark कीजिए, discuss करते हैं फिर इस question को, तो देखिए यहांपर आपकी पहली दो statements ही correct है, third statement जो बात हुरी, दिरलिप सिंग को हटा दिया गय खतम हुआ था, तो उस दरान 6 को basically काफी humiliating treaty वहांपर sign करनी पड़ी थी on March 18, 1846, क्या-क्या features थे, कि basically इसमें जितना भी खर्चा हुआ और बावर पे जितना भी नुकसान हुआ है, of more than 1 crore of rupees, यह अब इंगली सरकार को देने पड़ेंगे, थिके थी second में जो आपका जलंद कर दी गई थी, ठीके जी, इसके लावा और क्या-कया points है, जो कि आपको पता होने जुरूनी है, दिलिप सिंग को आपको recognize कर दी गए था, as the ruler, under Rani Jiden as Regent, and Lal Singh as Vazir, ठीके जी, but अब जो 6 थे, वो पूरा जितना उनके उपर खर्चा लगाया गया था, कितना उनने पैसा pay करन है, वो तो नहीं कर पाए, तो उसी के चलते कश्मीर, including Jammu, आपका base दिया गया था, गुलाब सिंग को, जिसके चलते, उन्होंने pay किये थे, 75 lakh to the company as the price, ठीके जी, और यहीं से ही, आपके अलग treaty भी sign हुई थी, गुलाब सिंग के साथ, जब ये कश्मीर आपका transfer किया गया हुने, ये important points ने, जो कि आपके इस particular topics related, बहुत जादा important है, और relevant भी है, तो इन्हें अपने notes में जरूर compile कर लीजिए, ठीके जी, simple सा question था, I hope आपने इसको correctly mark किया हो, तो आज के final question के और बढ़ते हैं, जहां पर बात हुरी है, Charter Act of 1813 के बारे में, तीन statements आपको दी गई है बताना है, इनमें से कौन कौन सी correct है, और उसी के लिए आपको चार codes यहां provide किये गए हैं, और ये है आपका 2019 का question, तो देखते हैं, पहली statement में कह रहे हैं, कि इसने end करी था trade monopoly of the East India Company in India, except for the trade in tea and trade with China, second में कह रहे हैं, इन्होंने assert किती sovereignty of British crown over the Indian territories, जो की company जारा hold की जारी थी, और third में कह रहे हैं, जो revenues थे इंडिया के, वो अब आपके British Parliament के control में थे, तो तीन statement दी गई हैं, इस तरीके के acts आपके काफी important रहते हैं, exam point of view से, 1947 से पहले जितने भी acts आपके आए हैं, उन्हें जुरूर अच्छे से पढ़ लीजिए, अच्छे से compile कर लीजिए अपने notes मे तो पहले तो इस question को attempt कीजिए, देखिए यहां पर कौन-कौन सी statements आपकी correct हैं, correct option mark कीजिए, discuss करते हैं फिर इस question को, तो देखिए जो आपका Charter Act of 1813 था, तो इसमें आपकी पहली दो statements तो बिल्कुल सही हैं, कि यहां पर कुछ-कुछ restrictions लगा दी गई थी, East India Company के trade पर, बट यहां पर आपकी जो उनका T का trade था और जो उनका OPM का trade चाइना के साथ चल रहा था, उस पर आपकी restrictions नहीं लगाई गी थी, और जो आपको British crown था, उनकी sovereignty भी यहां पर assert कर दी गई थी, जितनी भी Indian identity थी जो की company के control में आती थी, बट जो revenues थे, वो आपके British Parliament के अंडर नहीं थे, वो आपके भी भी East India Company के ही अंडर थे, तो यहां पर आपकी पहली जो statement correct है, तो उसके धार पर A option correct option है, क्या के main provisions थे, सबी चीज़ें आपको यहां पर mention की गई है, खास बात क्या कहती, कि आपके एक लाख रुपए annually, यह decide किया था, कि वहां पर जो हमारी literature और हमारे ज ठीके जी, तो इस तरीके से जितने भी आपके important acts हैं, उनको जरूर अच्छे से compile के लिए, question आपको किसी भी तरीके से आए, तो वहां पर आप एक अच्छा attempt तो जरूर देख सकें, ठीके जी, तो यह थे आज के हमारे 5 questions, I hope आपने से सबी नहीं, 5 out of 5 यहां पर score किया हो, ब बात के साथ आपकी two minute series चल रही है, ठीके जी, जहां पर जितने भी important concepts है, आपके prelims point of view से सभी thoroughly discuss किये जा रहे हैं, तो कोशिश कीजिए, इन सभी initiatives को follow कीजिए, और last में दिन के 5 questions discuss करते हैं, जो हम इस प्रेमिक्स के माद दिन से उसे भी regularly attempt कीजिए, ताकि जो आपकी prelims की preparation है, वो और जादा यहां पर strong हो जाए, तो इसी तरीके से regularly अपने फ्रेमिक्स की तैयारी करते रहे है, समय नस्दीक आज चुका है, अब जतने जादा आप net practice करेंगे, जतने जादा आप टेस्स देते रहेंगे, उतना जादा आपके लिए beneficial रहेगा, तो that will be all, all the very best and have a good night. करेंगे तो झाल झाल झाल